हेलो गैस विल्काम बैक टू टेलिवूड अपडेट्स इस वडियो में बात करने जा रहे हैं स्टार भारत के बारे में ये एक ऐसा चैनल रहा है जो की स्टार्टिंग से लेके अब तक बहुत जादा बार रिवैंप हो चुका है अलग-अलग टाइब के जॉन्राज इन्होंने ट्राई किया हैं अलग-अलग टाइब की स्ट्रेटेजीज सब अपन आ चुके हैं और पॉपूलर टीवी सीरिल्स जो हैं वापस देखने को मिले नए सीजन्स के साथ और तीन होई शोज काफ़ी जादा बूरी तरह पिट गए तीन होई शोज बिल्कुल भी टीयारपी नहीं लेकर आप आए और हमारे इंडिया के लीस्ट वाज्ड सबसे कम देखे गए सीरिल्स बन गए तो ये तो सबसे बड़े फ्लॉप्स रहे स्टार भारत के और इसके पहले जो शोज आ रहे थे वो भी इनसे जादा टीयारपी लेकर आ रहे थे अब इसी के साथ सबसे बड़ा जो सवाल उठता है वो ये है कि स्टार भारत चैनल के साथ अब किया क्या जाए तीन तिन नए शोज वो भी पुराने पॉपुलर वाली सीरिल्स वापस लेकर आके भी अगर नहीं चले तो इस चैनल के लिए आखिर वर्काउट क्या गरेगा विकॉज इससे पहले भी कई पुराने पॉपुलर स्टार भारे सीरिल्स का भी ये नया सीजन लेकर आने का ट्राई कर चुके है और वो भी चैनल के लिए वर्काउट नहीं करा था तो current strategy क्या है Star Warcraft की तो guys अभी के लिए तो strategy है फिलाल के लिए Star वालों ने इसको बंद करने का कोई फैसला नहीं लिया है इसको shutdown करने के currently अभी के लिए तो कोई plans नहीं है अगर आने वाले अफ़तों में होंगे तो बताऊंगा अभी के लिए Star Warcraft की जो main strategy है वो यही है कि वो जादा शोज खुद नहीं बना रहे है करेंटली इस मुमेंट पे सिरफ एक शोज खुद बना रहे है वो है शेतानी रस्मे उसके इलावा एक भी हमें स्टार भारत का कोई नया सीरिल देखने को नहीं मिल रहा है यह इसलिए है कि टीवी पे टेलिकास्ट करने के राइट्स वो खरीद रहे है और उनको दिखा रहे है ऐसे सीरिल जो कि यहां तो OTT पर आ चुगे हैं यहां फिर किसी दूसरे पुराने चैनल पर आ चुगे हैं तो उनको वो री टेलिकास्ट करके ही अब अपनी इस नई स्ट्रेटेजी को पनाने वाले हैं और ट्राइ करने वाले हैं कि क्या उनको स्टार उत्सव या फिर सोनी पल जैसे इस टाइप की ट्यार पी मिलती है रिजिनल एरियाज में या फिर नहीं और अब वो जैसे की बागिन सीरियल लेकर आ रहे हैं वो अतरंगी एप का सीरियल है OTT का सीरियल है स्टार भारत वालों का खुद का नहीं है भगवान परशूराम सीरियल लेकर आ रहे हैं विशाल लेतिया सिंग जिसमें में लीड है वो सिरिल स्टार भारत का खुद का नहीं है वो तरंगी टीवी चैनल पर आया करता था और बंद भी हो चुगा उसको री टेलीकास्ट कर रहे है और काफी टाइम पहले से ही ये आशिकाना सिरिल को भी लेग रहे थे प्राइम टाइम स्लोड नौ बजे पे जो की होट स्टार का एक वेब सीरिस रहा है वेब शो रहा है और वेब शो को टीवी पे बसे टेलीकास्ट कर रहे थे वो तो चलो स्टार के अंडर ही आता है विकॉज वो होट स्टार के अंडर था तो एनिवेज अब ये है स्टार भारत वालों की main strategy, खुद के serials produce करने नहीं वाले, mostly जो नए shows आपको upcoming इसमें देखने को मिलने वाले हैं, वो ऐसे ही होंगे पुराने episodes के repeat telecast होंगे, या फिर या फिर कोई OTT show वगेरा होंगे, जो की telecast कभी TV पे नहीं होए हैं, उनके rights खरीद कर उसको TV पे दिखाएंगे, तो इस तरह का channel रहने वाला है, अब upcoming star भारत, और अगर इस चीज से भी, उनको जरा भी TRP नहीं मिलती, या फिर उतने ही गंदी TRP मिलती है, जितने की मेयाई कमेंस और भागेवती को मिली है, तो फिर आगे star वाले decision लेंगे, कि इस channel के साथ करना क्या है, क्या इस channel को shut down कर देना है, या फिर फिर से revamp करके, नाम बगएरा बदल के, इसको as a new channel लेकर आना है, वो सब अभी के लिए कुछ भी decide नहीं करा गया है, लेकिन अगर ये strategy भी work नहीं करती, तो फिर उस पे आगे further decision लिया जाएगा, comments में जरू बताईए जो नई strategy अपनाई है, इन्होंने या आपको interesting लग रहे हैं या फिर नहीं, आप इस channel को अब देखेंगे, या फिर नहीं, अब आगे चल कर जो भी इस channel के साथ होगा, उसकी सारी cover पाने के लिए हमारे channel को कर लीजे, subscribe और साथ में जो bell notification है, उसको on कर लीजे, तांके कोई भी वीडियो बिल्कुल भी miss ना करें इस channel के related कोई भी news मिस ना करें comments में अपनी राइज जरू बताईएगा, वीडियो को लाइक करिए share करिए इस channel के fans के साथ विलाल के विडियो में इतना ही मिलता है, नेक्स लुडियो मैं भी के लिए चलता हूँ, good bye